Hello friends, स्वागत है आप सबका Recipesbysandhya में। आज हम बनाने जा रहे हैं singhare ki sabji. पानी फल होता है ना, उसकी सब्जी बहुत टेस्टी बनता है। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो स्टार्ट करते हैं हम आज की अपनी रेसिपी। यहाँ पे मैंने 300 ग्राम पानी वाला सिंघाड़ा लिया है। इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले हमें सिंघाड़े को उबालना है। कुकर ले लिया है, सिंघाड़े को कुकर में डाल लेंगे। 1 से 1.5 ग्लास पानी डाल लेंगे। कुकर का ढक्कन लगा देंगे। गैस ऑन करेंगे, कुकर रखेंगे। कुकर में हमें 2 से 3 सीटी लगानी है। हाई फ्लेम पे ही रखेंगे। कुकर में 3 सीटी आ चुकी है। गैस को ऑफ कर लेंगे। कुकर का प्रेशर कम होने देंगे अपने आप से ही। मिक्सी जार ले लिया है। 2 मीडियम साइज के टमाटर को कट कर लिया है। 2 हरी मिर्च, हाफ इंच अदरक को टुकड़ों में कट कर लिया है। 4 से 5 कली लहसुन की ली है। मिक्सी जार में डाल के पीस लेंगे सारी चीज़ों को एक साथ। कुकर का प्रेशर कम हो गया है, खोल कर देख लेते हैं। सिंघाड़े को निकाल के एक प्लेट में रख लेंगे। सिंघाड़े को ठंडा होने देंगे। सिंघाड़ा ठंडा हो चुका है, छील लेते हैं इसको। चाकू ले लिया है, ऐसे कट लगाएंगे चाकू से, आसानी से छिल जाता है। ऐसे कट लगाएंगे। बस सारा सिंघाड़ा ऐसे ही छील लेंगे। गैस ऑन करेंगे। एक छोटा पैन रख लिया है, पैन को गरम होने देंगे। पैन गरम हो चुका है। 1 टीस्पून ऑयल डाल लेंगे। ऑयल को गरम होने देंगे। गैस को मीडियम पे कर लेंगे। यहाँ पे 1 बड़ा चम्मच बेसन लिया है, ऐड कर लेंगे। बेसन को भून लेंगे। बेसन का कच्चापन निकलने तक अच्छे से भून लेंगे। बेसन का कलर चेंज होने लग गया है। उतार कर एक साइड में रख लेंगे। गैस पे कढ़ाई रख लेंगे। कढ़ाई को गरम होने देंगे। कढ़ाई गरम हो चुका है। 2 बड़े चम्मच ऑयल डाल लेंगे। ऑयल को अच्छे से गरम होने देंगे। ऑयल गरम हो चुका है। हाफ टी स्पून जीरा, 1 पिंच हींग, एक बड़े साइज के प्याज को बारीक बारीक कट कर लिया है, ऐड कर लेंगे।
प्याज को ब्राउन होने तक भूनेंगे। अगर आप लहसुन प्याज नहीं खाते हो तो लहसुन और प्याज स्किप कर दीजिए। प्याज ब्राउन होने लग गया है। गैस को बिल्कुल लो पे कर लेंगे। मसाला हमें ऐड करना है तो हाई फ्लेम पे रहेगा तो मसाला जल सकता है। 1 टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून मिर्च पाउडर मिक्स करेंगे। बहुत ज़्यादा देर नहीं भूनना है मसाला, क्योंकि हमने सूखा मसाला डाला है। भुना हुआ बेसन ऐड कर लेंगे। 1 टीस्पून कसूरी मेथी रब करते हुए डाल लेंगे। इससे खुशबू और टेस्ट काफ़ी अच्छी आती है। टमाटर, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट ऐड कर लेंगे। सारे मसालों को अच्छी तरह मिक्स करते हुए हमें भूनना है। तब तक भूनना है जब तक कि मसालों से ऑयल ना रिलीज होने लग जाए। थोड़ा सा बारीक कटा हरा धनिया ऐड कर लेंगे। भूनेंगे मसालों को अच्छी तरह। मसालों से काफ़ी अच्छी खुशबू आने लग गई है और आप देख पा रहे होंगे ऑयल भी रिलीज होने लग गया है। सिंघारा ऐड कर लेंगे। सिंघारे को आप कट भी कर सकते हैं अगर पीसेज आपको बड़े बड़े लगे तो। मिक्स करेंगे अच्छे से। सिंघारा पहले से उबला हुआ है तो इसे बहुत देर हमें भूनने की ज़रूरत नहीं है। नमक ऐड कर लेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। आप चाहे तो इस स्टेज पे गैस को ऑफ कर सकते हैं अगर सब्जी आपको सूखी बनानी हो तो, या ग्रेवी वाली बनानी हो तो पानी ऐड कर लेंगे। पानी ऐड कर लेते हैं। पानी उतना ही ऐड करें जितनी आपको ग्रेवी रखनी हो, गाढ़ी या पतली जैसी भी पसंद हो। 1/4 टीस्पून गरम मसाला ऐड कर लेंगे। मिक्स कर देंगे। ढक्कन लगा के गैस का फ्लेम मीडियम पे रखेंगे। 4 से 5 मिनट पका लेंगे ताकि सिंघारे में अच्छे से मिर्च मसाला का टेस्ट एब्जॉर्ब हो जाए। सब्जी चेक कर लेते हैं। सब्जी हमारी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। मुझे ग्रेवी पतली नहीं रखनी थी, इसलिए गाढ़ी होने तक सब्जी को पका लिया है मैंने। गैस को ऑफ कर लेते हैं। जब सब्जी सर्व करना हो तो ऊपर से और हरा धनिया डाल लेंगे। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। मैं सब्जी कलछी में लेके पास से दिखाती हूँ। ग्रेवी का कलर भी काफ़ी अच्छा आया है। आप भी इस तरीके से पानी फल की सब्जी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching my video.